Hey there, hello to all my lovely students. Today I am here with English sample question paper Haryana Board 12th class students. तो सबसे पहले देखिए कि कैसे आपका जो है पैटर्न रहेगा। आपकी 10 मार्क्स के Unseen Passage आ रहे हैं, दो होंगे, एक करने हैं। पाँच नंबर की Note Making आ रही है। उसके बाद आपका जो क्वेश्चन थ्री होगा, Notice, Advertisement और Poster में से कोई एक करना है, पाँच नंबर का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ जो होगा, Paragraph राइटिंग और Report राइटिंग में से एक करना होगा, पाँच का ये, और लेटर राइटिंग और एप्लीकेशन में से एक करना होगा, पाँच का ये। तो पंद्रह की राइटिंग और पंद्रह की रीडिंग, थर्टी। ग्रामर आ रही है 10 मार्क्स की, टेंस दो नंबर के, नरेशन दो की, आर्टिकल दो का, वॉइस दो का, मॉडल्स दो का, दस, ठीक है, चालीस और चालीस का आपका लिटरेचर आ रहा है। फ्लेमिंगो अठारह का प्रोज आ रहा है और फ्लेमिंगो पोइट्री ग्यारह की और विस्तास ग्यारह की, इस तरह से रहेगा आपका, ठीक है। तो ये सिलेबस भी आपको इंग्लिश का दिया जा चुका है, ऑलरेडी आपको वीडियो दिए जा चुके हैं। आज बात करेंगे एक एक क्वेश्चन वाइज हम हल करने वाले हैं कि Unseen Passage हल करके दिखाइए। तो आज इस वीडियो में Unseen Passage की बात करेंगे। Unseen Passage में क्या है कि आपके बार इस बार चेंज किया गया है, दस नंबर का किया गया और पाँच जो है एमसी कर, MCQ कर दिए गए हैं, पाँच MCQ और पाँच वन वर्ड या वन सेंटेंस के रहेंगे, ठीक है। तो बड़ा ही आसान है आपके लिए, इस वीडियो में बात आपको सोल्व करके दिखाते हैं Unseen Passage।
पहला क्वेश्चन आपका Unseen Passage रहेगा, दो दिए होंगे। तो चलिए आपको बताते हैं कि किस तरह का आएगा और कैसे आपने सॉल्व करना है। देखिए, हम ये नहीं कहेंगे कि आप सीधा क्वेश्चन पर चले जाओ, ठीक है, ये नहीं। आपको तीन घंटे मिल रहे हैं, बारहवीं क्लास के आप स्टूडेंट हैं, ठीक है। तो फटाफट सबसे पहले हमें ये देखना है कि ये पैसेज किस बारे है, और फिर दिए गए पैसेज के पैरा वन में, टू में, थ्री में, फोर में और फिर फाइव में, सिक्स और सेवन में उस टॉपिक के बारे में क्या-क्या लिखा गया है। तो थोड़ा सा फटाफट पढ़ते हुए अंडरलाइन करते रहेंगे आप चाहे इससे। तो हम कहेंगे कि पैंतालीस मिनट आप कम से कम रीडिंग को ज़रूर दें, बाकी सवा दो घंटों में अपना बाकी कीजिए, आपको समय की कोई कमी नहीं है। तो मैं भी आपको सॉल्व करके दिखाने वाला हूँ, ये बिल्कुल रीड भी करूँगा, ठीक है, पैरा आपके लिए पूरा, और फिर इसके क्वेश्चन भी आपको दिखाऊंगा कैसे सॉल्व करने हैं। जैसे हम अगर पढ़ना शुरू करें तो आपको टॉपिक सेंटेंस से आइडिया हो जाएगा कि what this passage is about, ठीक है। तो today's women is a highly self directed person alive to the sense of her dignity, समझ रहे हैं आप, and the importance of her function in the private domestic domain and the public domain of the world of work, समझ रहे हैं। तो यहाँ पर आपने देखा कि ये जो दो तीन लाइनें हैं, ये हमारा टॉपिक सेंटेंस मिल गया हमें कि ये जो सारा पैरा है बात करने वाला है आज के संसार में विमेन का, जो बाहर निकल रही हैं, काम कर रही हैं, जॉब कर रही हैं। Women are rational in approach, careful in handling situation and want to do things as best as possible. तो ये लाइन ने क्या दे दिया हमें विमेन के बारे में, है ना, कि कैसे वो रेशनल हैं, क्या-क्या वो कर रही हैं।
अब कुछ कमेटी, कुछ कॉन्फ्रेंस होती रहती हैं, उनकी रिपोर्ट पर आपने अंडरलाइन करना है। जैसे फोर्थ वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस ने वुमेन के बारे में क्या कहा, जो बीजिंग में हुई सितंबर 1995 में। फिर 95 में world summit of social development हुआ तो उसने क्या कहा, ठीक है। उसके बाद constitution of India had conferred on women equal rights and opportunity political. अब यहाँ पर क्या डिस्कस किया जा रहा है, आपको पता लग रहा है कि इस पैरे में विमेन के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया क्या क्या इक्वल राइट्स की बात करता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, with men because of oppressive tradition, superstition, exploitation, corruption, a majority of women are not allowed to enjoy the rights and opportunities bestowed on them. तो कारण यहाँ पर आ गए, क्या कारण थे वो, है ना। तो ये आ गए हैं आपको एक कारण हो गए, इसको भी आप थोड़ा सा निशान लगा लें। इसके बारे में क्वेश्चन हो सकता है, one of the major reasons for this state of affair is lack of literacy and awareness among women. तो ये एक और हमें कारण मिल गया कि शिक्षा की कमी महिलाओं में, है ना, और जागरूकता की कमी। तो फिर तीसरे पर अगर हम आए, role of women in a society is very important. अब कैसे इंपॉर्टेंट है, तीसरे पैरे में ये बताया गया है। तो आप देख रहे हैं, आपने कोई ट्रिक नहीं चलेगी, यूजफुल टिप है और आपको यही है कि पढ़ना है। तो आपने देखा क्या है कि इस टॉपिक सेंटेंस से हमने टॉपिक उठा लिया और उसके बाद ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, क्यों इम्पोर्टेंट है, स्टेप गवर्नमेंट के क्या हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रोविज़न है, तो ये सब ये बात कर रहा होगा, ठीक है। तो चौथे में अगर हम चलें इसी तरह, तो यहाँ पर रोल की बात करेगा और यहाँ चौथे में चलेंगे, women education has not receive due care attention, ठीक है ना, क्यों नहीं मिला है। नेशनल कमीशन फॉर वुमेन ने राइटली पॉइंट आउट क्या किया है कि 50 ईयर की इंडिपेंडेंस के बाद भी continue treated as single larger group of backward citizens of India की बात हो रही है। यहाँ पर various committee and commission next पैरे में आ रहा है। देखिए आप ये जो फिगर होते हैं इसको जो ट्वेंटी सेंचुरी में क्या है, जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट इन, है ना, 1901 टू 39% इन 1991। तो ये जरूर आपसे पूछा जा सकता है। नीचे चलते हैं अभी क्वेश्चन में। तो पहले एक बार आइडिया ले लो, जिस्ट ले लो कि किस बारे है और उस बारे में क्या-क्या बातें की जा रही हैं। अभी तक सिर्फ 4 मिनट हुए हैं और हम लगभग आधे से ज़्यादा पूरा कर चु-, कवर कर चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए, ठीक है, इस तरह से कौन कौन सी स्टेट्स हैं most popular states of country, इस पर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये जो कंटेंट वर्ड होते हैं, कुछ फैक्ट्स दिए होते हैं, कुछ डेटा दिया होता है, उससे जुड़ा हुआ आप जरूर करना है। मोस्ट बैकवर्ड ये डिस्ट्रिक्ट के नाम लिए जा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद prevailing cultural norms of gender behaviour and the perceive domestic and reproductive roles of women tend to affect the education of girl, जो चला आ रहा है उससे भी बड़ा है ना फ़र्क पड़ रहा है। तो negative attitude towards sending girls to school, ये फिर से कारण आ गए हैं, तो इन पर भी आपने ध्यान देना है। और बिग बूस्ट आया जब पंचायती राज एक्ट आया 1993 में, 30%, ठीक है, विलेज पंचायत में जब भी होंगे तो 30% महिलाओं को टिकट दी जाएगी। नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन ने भी कहा ठीक है कि उन्नीस सौ बानवे में क्या कहा, ये वाला आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आपको ये मिल गए क्वेश्चन, आपको टॉपिक मिल गया और सारे एक तरह से आपने क्वेश्चन भी ढूंढ लिए कि इस बारे में पूछे जाएंगे, तो आप रीड जरूर करना। हम ये नहीं कहते हैं कि आप सीधा क्वेश्चन पर जाओ। चलिए हम क्वेश्चन पर भी जाना चाहें तो क्वेश्चन पर भी चल पड़ते हैं। यहाँ पर देखिए पहला question, mention any two attributes of a modern woman. Modern woman के एट्रीब्यूट्स का डिस्कशन किया गया है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप कहाँ देखेंगे, पैरा वन में जाएंगे, मॉडर्न वुमन के एट्रीब्यूट्स क्या हैं, ठीक है। तो पहली लाइन में आप देख सकते हो वो सेल्फ डायरेक्टेड पर्सन है, वो सेंस ऑफ अ डिग्निटी है, इंपॉर्टेंस है, समझने लग गई है वो, ठीक है। तो इस तरह से आ जाएगा। तो पहले पैरे में आप इसका आंसर अगर हम देखना चाहें, ये देखिए आप, ठीक है, मॉडर्न वुमन में ये सब आ जाएगा। हाईली सेल्फ एस्टीम पर्सन है, alive to the sense of dignity है, शी इज रेशनल है in approach and handle situation carefully है। तो ये इसका आंसर आ गया, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन पढ़ते जाइए। आपने जब आइडिया ले लिया किस बारे है और उस बारे में क्या क्या प्रोविजन थे, अंडरलाइन कर लिए, तो जो आपने अंडरलाइन किया होगा वो समझो आपके क्वेश्चन नीचे मिलने वाले हैं। Why are women's participation and empowerment considered necessary, क्यों नेसेसरी किया गया है, तो यहाँ पर पैरा वन में जाते हैं हम, फिर से एक बार देखते हैं क्यों नेसेसरी किया गया है। यहाँ पर देखिए at the fourth fourth world conference की बात आ गई, इसमें emphasize that without women's participation and empowerment no enduring solution to society's most threatening social, ये सब आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से मिलते रहेंगे आंसर, आप ढूंढते रहिए। देखिए आपने पढ़ लिया होगा तो अच्छा रहेगा। Which factors adversely affect the education of girls, पहले पांच क्वेश्चन एक एक नंबर के आएंगे, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी होंगे, ढूंढने होंगे, और अगले पांच क्वेश्चन जो हैं आपके MCQ आएंगे, 10 नंबर का आ रहा है। पहली बार ऐसा हुआ है, बोर्ड ने चेंजेस की हैं, पहले ऐसा नहीं होता था, पहले पाँच पाँच नंबर के ही आते थे। तो ये हो गया। आप देखिए which factors adversely affect the education of girls, तो वो कौन से फैक्टर आए थे, तो हमने चौथे और पांचवें में, तीसरे में भी, तो वो कौन कौन से फैक्टर हैं यहाँ पर आपको दिए जा रहे हैं कि जेंडर बिहेवियर है, perceive domestic and reproductive roles he woman का होना चाहिए, ये तो बच्चे पैदा करने की माना जाता था ना, तो ये सब आप देख रहे हैं पाँचवें Paragraph में। और restriction of mobility of girl and early marriage of girl, poverty and illiteracy of parent affect girls participation in education. तो ये क्लियर आंसर इसके दिए गए हैं। जैसा कि क्वेश्चन था आपने देखा थर्ड की <coughs> वो कौन से वो कौन से फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट कर रहे हैं कि बच्चों को, बच्चियों को भी एजुकेशन के लिए भेजा जाए। डी में देखिए what benefit did the women get with the enactment of Panchayati Raj Act of 1993, तो यहाँ भी आप देखिए ये पर कहाँ पर आया था, ये पैरा सिक्स में है, आप देख पा रहे हैं आंसर। देखो साथ के साथ मिलते चले जा रहे हैं हम, क्योंकि हमने एक जिस्ट ले लिया है उसका। पंचायती राज एक्ट में क्या कहता है कि 30% रिजर्वेशन जो है विलेज पंचायत, ब्लॉक समिति और जिला परिषद में थ्रू आउट द कंट्री दी जाएगी। तो ये आंसर हो गया, ठीक है, बिल्कुल आसान। इसी तरह का डिफिकल्टी लेवल रहेगा। कोई वर्ड ऐसा बता दो जो आपने पढ़ा ना हो अब तक, ये किसी ना किसी लेसन में जरूर आ चुके होंगे। बिल्कुल आसान रहेगा Haryana Board के बच्चों के लिए। बिल्कुल कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में लिखो कि सर नहीं समझ आ रहा, तो दोबारा बताएंगे आपको, नया पैरा भी आपको सोल्व करके दिखाएंगे। तो ये तरीका रहेगा, तरीका बताया जा रहा है आपको। By what process can we remove the sense of inequality of sexes from the minds of the people. तो क्या आ जाएगा यहाँ पर देखिए आप कैसे हम दूर कर सकते हैं। पैरा 7 में इसका आंसर, अ, हमें मिल जाना चाहिए। तो the sense of inequality of sexes can be removed from the minds of people only through the process of education. ये आ गया इसका आंसर, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। चलिए अब MCQ देख लेते हैं जो आपको आसान लगते हैं, तो उस पर भी हैं 5, ये बोनस के मार्क्स है। The cultural norms, uh, of gender behaviour have affected the, क्या अफेक्ट किया है उसने, जो सारा पैरा जिसके बारे में है, मैरिज ऑफ गर्ल्स अभी नहीं, रिस्पेक्ट ऑफ गर्ल्स नहीं, नन नहीं, uh, एजुकेशन ऑफ गर्ल्स, हुल्स, हुल्स है ना, passage was about education of girls का आ गया, तो ये इसको अफेक्ट किया है। Which of the following is not one of the most popular states in our country, Haryana, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh या बिहार। तो क्या आ जाएगा मोस्ट में, आपने देखा कहाँ था ये जिसमें स्टेट्स के नाम आए थे, उसमें आप जाएंगे और देख लेंगे। तो यहाँ पर ये आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो इसमें किसका नाम नहीं है, यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान है, यूपी, एमपी, बिहार, हरियाणा नहीं है, तो यहाँ पर सही आंसर क्या आ जाएगा, हरियाणा आ जाएगा। The oppressive and conservative society of India does not let dash use of their rights. तो क्या आ जाएगा, मैन के, अरे मैन के नहीं, चिल्ड्रन के नहीं, ऑल ऑफ दीज नहीं, मैन के तो वो रखती है, विमेन के नहीं रखती है, क्योंकि whole para was about this, passage was all about. तो women's literacy has gone up in the twentieth century by, by कितना परसेंट, ये देखो ये आया था यहाँ पर आंसर बाई, ये, ये रहा, ये देखो जहाँ फिगर की बात आती है अंडरलाइन क्या होगा तो तुरंत नज़र वहाँ जाएगी, है ना, 0.6% जो हाइट, हाइक जो है हुआ है, ठीक है। तो title to the given passage can be, title क्या दे सकते हैं आप, आपको क्या लग रहा है, role of women in society का गुणगान कर रहा है, women situation in contemporary India गुणगान हो रहा है, नेसेसिटी ऑफ वुमेन एजुकेशन का हो रहा है, क्या हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बी को जाऊँगा, आपको क्या बेटर लगता है। तो आपने देखा 10 मिनट और, अ, 40 सेकंड में हमने ये सोल्व कर दिया है, पढ़ा भी हमने, ठीक है, सीधे क्वेश्चन पे भी नहीं गए हमने, ये गलत अप्रोच होती है, रीडिंग सेक्शन है। इसी तरह अगर दूसरा होगा तो बिल्कुल ऐसा आएगा, ठीक है, तो वो भी कर लेना, पहले उसको भी रीड करना।
सीख लो कैसे आप आंसर करेंगे। होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। यदि अभी भी कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में लिख दो, जरूर समाधान किया जाएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों में शेयर करो, उनको भी बेनिफिट होना चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ऑल the best सभी बच्चों को। Wonderful guys, bye.